एक छोटे से गांव में रहने वाले सुरेश और नीता एक सशक्त परिवार के मुखिया थे। उनका परिवार न केवल एक एकसाथ रहने का उदाहरण था, बल्कि एक संपर्कशील और साझा सपनों का समृद्ध परिवार भी था। सुरेश और नीता ने अपने बच्चों को संबद्धता, समर्पण और प्रेम के साथ पाला था। उन्होंने उन्हें एकजुट रहकर सभी की इच्छाएं समझाई और समाहित बनाया। एक दिन सुरेश ने परिवार के सभी सदस्यों को बुलाया और एक साझा सपना बनाने की बात की। उन्होंने कहा,
हम सभी मिलकर एक छोटे से अपने गांव को एक सुंदर स्थान बना सकते हैं। हमें एक नया स्कूल और एक स्वास्थ्य केंद्र बनाने की कोशिश करनी चाहिए।
परिवार के सदस्यों ने सुरेश के सपने का समर्थन किया और इस समाधान को सकारात्मक रूप से लागू करने के लिए मिलकर काम करने का निर्णय किया। उन्होंने सामूहिक ढांचा बनाने, नए शिक्षा साधनों का निर्माण करने और स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना के लिए संगीन कीजिए। परिवार ने समृद्धि से भरा एक नया साल शुरू किया। स्थानीय समुदाय ने उनकी इस साझा पहल को सराहा और समर्थन दिया। नए स्कूल ने बच्चों को शिक्षित बनाया और स्वास्थ्य केंद्र ने गांव वालों को स्वस्थ बनाया।
अगर आपको स्टोरी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।